There are different types of energies level. बहुत तरह के एनर्जीज होते हैं जो हमारे बॉडी में एब्जॉर्ब हो जाते हैं हमारे सराउंडिंग से, हमारे दिनचर्या से, हमारे डेली एक्टिविटीज़ से। उस एनर्जी के कारण हमें अपने लाइफ में बहुत सारी तकलीफ़ों का सामना कर करना पड़ता है, जैसे कि रिलेशनशिप इश्यूज़ हो गया, एनजाइटी हो गया, डिप्रेशन हो गया, स्ट्रेस हो गया, या फिर फिजिकल सिम्टम्स भी बहुत सारे होते हैं जिसके कारण आप बीमार पड़ते हैं, चीज़ें ख़राब चलती हैं, या फिर आपके लाइफ में कोई गोल होगा जो आप बहुत प्रैक्टिस कर रहे हो लेकिन अचीव नहीं कर पा रहे हो। तो क्या है ये एनर्जी हीलिंग? अपने कौन से एनर्जी को हम ठीक करने की ये सारी चीज़ें हो जाएंगी? देखो, एनर्जीज हील करने के लिए बहुत सारी प्रैक्टिसेस हैं आज के टाइम में और वर्किंग है एविडेंस के साथ में। नौ तरह की हैं ऑलमोस्ट, जिसमें रेकी हीलिंग भी आती है, प्राणिक हीलिंग भी आती है। इन सारे प्रोसेस के हिसाब से हम आपके एनर्जीज़ को स्टेबल करते हैं, साफ करते हैं। जो भी कचरा आपने जमा कर रखा है अपने अगल बगल से, अपने डेली रूटीन लाइफ से, अपने फ्रेंड सर्कल से, टीवी से, वीडियोज से, उन सारे कचड़ों को हम साफ करते हैं। जो कचरा आपके सब कॉन्शियस माइंड के थ्रू आपके कॉन्शियस माइंड में गया है और वहाँ पे जाके स्टेबल हो गया है, वो कचरा एक वाइब्रेशन क्रिएट करता है जो आपके बॉडी में इधर उधर भागते रहता है, तैरते रहता है। उसी को निगेटिव एनर्जी कहते हैं, जिसको हील करने के बाद सब कुछ मैजिक की तरह काम करने लगता है। यही है।